Hello everyone, welcome back to my channel. So कैसे हो आप सब? आई होप सभी बहुत अच्छे हो एंड आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। So let's start the video. तो आज का वीडियो मैंने शुरू किया है सुबह आठ बजे से। इस टाइम तक मेरे सारे काम मैं कर लेती हूँ और पढ़ने बैठ जाती हूँ। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करती हूँ करंट अफेयर से। ये थर्टी मिनट की क्लास होती है जिसको खुद से पढ़ के समझ के जब मैं करती हूँ तो मुझे वन आवर के अराउंड लग जाता है, क्योंकि मैं पहले जो भी न्यूज़ होती है उसको खुद रीड करती हूँ, फिर सर से सुनती हूँ, तो टू टाइम एक न्यूज़ रिपीट हो जाती है। उसके बाद याद रखना ज़्यादा ईजी रहता है। फिर मैंने करी है एडिटोरियल वाली क्लास। पिछला जो study vlog था उसमें मैंने बताया था कि इंग्लिश को मैं कैसे लेके चल रही हूँ एंड आज मैंने ब्रेकफास्ट भी लाइट किया था, तो इस टाइम तक मुझे भूख भी लग गई थी। वो वहाँ से आप देख सकते हो कि इंग्लिश के लिए मैं फ़िलहाल क्या कर रही हूँ और ज़्यादा फोकस जो है वो मेंस पे है, तो वो सेक्शनल वगैरह मैं देती रहती हूँ। बट आज जो है, आज मैंने सिर्फ ये एडिटोरियल वाली क्लास की है। So guys, I have an information for you. Unacademy banking exams के लिए scholarship टेस्ट कंडक्ट करवा रहा है और ये टेस्ट ट्वेंटी फोर्थ मार्च को थ्री पी एम पे होगा। तो इसमें आपको एनरोल करना है एंड टेस्ट अटेम्प्ट करना है। ये टोटली फ्री है, आपको जस्ट लिंक पे क्लिक करके को एनरोल करना है। एंड ये जो scholarship टेस्ट है इसका लेवल आर आर बी पी ओ का रहेगा, जिसमें 80 क्वेश्चन एंड 45 मिनट का कंसोलिडेटेड टाइम आपको मिलेगा। तो आप टेस्ट से पहले इसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। एंड इसको अटेम्प्ट करने के बाद अगर आपकी रैंक वन टू हंड्रेड के बीच आती है तो आपको काफ़ी एक्साइटिंग गिफ्ट वाउचर्स भी मिलेंगे। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो, अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है तो आपको फाइव थाउजेंड के Amazon vouchers plus hundred percent scholarship मिलेगी। अगर आपकी रैंक सेकंड और थर्ड आती है तो आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के gift vouchers plus hundred percent scholarship मिलेगी। सेम आप आगे की रैंक पे भी देख सकते हो कि आपको क्या कुछ मिलेगा। मैंने भी इसमें एनरोल कर लिया है क्योंकि ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसलिए मैंने इसमें एनरोल कर लिया है। एंड साथ ही क्योंकि ये scholarship test all India level पे है तो आपको पता चलेगा कि ऑल इंडिया लेवल पे आप कहाँ स्टैंड करते हो। आपको अपनी प्रिपरेशन का लेवल पता चलेगा, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन जो है उसको और एनहेंस कर पाओगे। So I am providing link in description box and comment section. You only need to click on link and enroll yourself for scholarship test. फिर अभी मैं कर रही हूँ रीजनिंग मेंस की क्लास। तो ये वाली क्लास पुनीत सर ने ली है अनअकैडमी के चैनल पे, तो मैं ये वाली करूँगी। एंड इसमें क्या होता है कि जितने मिक्स क्वेश्चन होते हैं ना वो सर रखते हैं, जैसे इनपुट आउटपुट का हो गया, रिवर्स सिलोक्स हो गया, डाटा सफिशिएंसी हो गया, ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स के एक एक क्वेश्चन रहता है। तो इसको मैं कंप्लीट करूँगी। एंड ये वन आवर से ज़्यादा की क्लास होती है जिसको करने में मुझे टू आवर के अराउंड लग जाता है। तो फिर मुझे आज खुद ही लंच बनाना था, तो मैं आ गई थी किचन में। फिर बस मैंने रोटी सब्जी सारा खाना जो था आज खुद ही बनाया, तो यहाँ में मुझे टाइम लग गया था। फिर खाना खा के मैंने थोड़ी देर रेस्ट किया।
एंड तीन बजे के अराउंड मैंने दोबारा स्टार्ट किया था। तो अभी मैं दे रही हूँ प्री लेवल का मॉक, क्योंकि ना अभी काफ़ी प्रैक्टिस हो गई है तो प्री लेवल का मॉक बहुत ईजी लगता है। एंड दूसरा इसका टाइम कम होता है तो इस वजह से भी इसको करना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस मॉक ख़त्म किया, फिर मैं ऊपर छत पे आ गई थी पढ़ने के लिए, क्योंकि खुले में बैठ के पढ़ने में ज़्यादा मन लगता है। तो यहाँ मैंने आके क्वांट मेंस की क्लास की, जिसको करने में मुझे पूरे दो घंटे लगे, क्योंकि मेंस के क्वेश्चन को करने में टाइम लगता है। तो जो क्लास वन आवर की होती है उसको जब आप खुद करते हो, खुद से पोज करके क्वेश्चन करते हो, फिर अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो उसको समझते हो, तो इस तरह से जो आ, हम करते हैं ना तो उसको करने में टू आवर के अराउंड लग जाते हैं। फिर बस मैंने थोड़ी वॉक की, आप सबको दिखाने के लिए ये क्लिप रिकॉर्ड कर ली। एंड इस टाइम जो व्यू है ना वो बहुत सुंदर होता है, क्योंकि इस टाइम सनसेट होता है तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगता है। फिर नीचे आके मैंने दिया लगाया, हमेशा मैं नहीं लगाती हूँ, कभी-कभी ये होता है ऐसा। आज मन किया तो बस भगवान से थोड़ी मन की बात कर ली। कभी-कभी करना भी चाहिए, क्योंकि हमारा मतलब जब हम एस्पिरेंट लाइफ में होते हैं तो थोड़ा मतलब माइंड में डिस्टर्बेंस वगैरह चलती रहती है, तो अच्छा लगता है, एक सुकून मिलता है। एंड फिर मैं मैगी बना रही थी, बट पता नहीं कैसे मेरे माइंड में आइडिया आया कि मैगी की फिलिंग करके मैं सैंडविच बनाती हूँ। तो मैंने ज़्यादा नहीं, बस दो ही बनाए, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम बना रही थी तो मुझे ज़्यादा रिस्क नहीं लेना था। एंड सही किया मैंने सिर्फ दो ही बनाए, क्योंकि मुझे कुछ ज़्यादा ये पसंद नहीं आई, अच्छा नहीं लगा इतना, क्योंकि इतना टेस्ट जो था ना इनका इतना ज़्यादा अच्छा नहीं आ रहा था। फिर बस मैंने रात को एक कंप्यूटर की क्लास की एंड यही मेरा लास्ट टास्क था आज का। एंड ग्यारह बजे के अराउंड मैं सो जाती हूँ, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे कई बार टाइम हो जाता है। तो ये था मेरा आज का रूटीन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। So that's it for today. I will see you in my next video. Till then take care, bye.